तारों से जो धूल झरती है उसे दोने में सजाता हूँ, इतिहास में लीक नहीं छां छोड़े जाता हूँ, इतिहास में लीक नहीं छां छोड़े जाता हूँ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ThePashchimLitcast पर। आज हम बात करेंगे हिंदी साहित्य के उस महानायक की जिन्हें हम सभी राष्ट्रकवि के नाम से जानते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रामधारी सिंह दिनकर जी की। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर दिनकर जी को राष्ट्रकवि क्यों कहा जाता है, और साथ ही उनके जीवन के अंतिम वर्षों में उनकी कविताओं में आया एक बदलाव भी हमारी चर्चा का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होगा। इसी को जानने के लिए हमारे इस वीडियो को अंत तक देखिए। सबसे पहले हम दिनकर जी के जीवन का एक बहुत ही संक्षिप्त परिचय लेंगे। उनकी जीवनी सबको पता है, वहाँ पे हम बहुत ज़्यादा टाइम नहीं बिताने वाले हैं। रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म 23 सितंबर यानी आज के दिन जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 1908 को बिहार के सिमरिया नामक गांव में हुआ था। उनका जीवन बड़ी ही कठिनाइयों से भरा रहा, लेकिन उनकी शिक्षा और उनके साहित्य लगाव ने उन्हें एक विशेष पहचान दिलाई। प्रारंभिक दिनों में ही दिनकर जी पर संस्कृत और पौराणिक साहित्य का गहरा प्रभाव पड़ा, जो कि बाद में उनके उनका जो साहित्य सृजन उन्होंने किया उस पर देखा जा सकता है। उन्होंने पटना विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की और स्वतंत्रता संग्राम के दौरान राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत होकर अपनी कविताओं के माध्यम से जन जागरण का कार्य किया। देखिए, दिनकर जी को राष्ट्रकवि इसलिए कहा जाता है क्योंकि उनकी रचनाओं में राष्ट्रीयता और क्रांति की भावना की अद्भुत झलक देखने को मिलती है। जब देश गुलामी की बेड़ियों में जकड़ा हुआ था, तब उनकी कविताओं ने लोगों को स्वतंत्रता के लिए प्रेरित किया। सदियों की ठंडी बुझी राख सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है। दो राह समय के रथ का घर घर नाच सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। यह कविता ब्रिटिश शासन के खिलाफ जनता की आवाज़ बनकर उभरी थी। दिनकर जी की ये रचनाएं सिर्फ कविताएं ही नहीं थीं, बल्कि स्वतंत्रता संग्राम का आह्वान थी। उनकी कविताएं आम जनता में संघर्ष और आत्मसम्मान की भावना पैदा करती थी। इसी कारण स्वतंत्रता संग्राम में दिनकर जी को एक राष्ट्रवादी कवि के रूप में देखा जाने लगा। तो चलिए अब बात कर ली जाए उनकी कुछ प्रमुख रचनाओं की जिनके कारण उन्हें राष्ट्रकवि की उपाधि प्राप्त हुई। देखिए, rashmirathi सबको पता है, तो सबसे पहले rashmirathi की बात कर लेते हैं। तो ये जो महाकाव्य है ये कर्ण की जीवन यात्रा पर आधारित है। तो कर्ण को दिनकर जी ने उस योद्धा के रूप में प्रस्तुत किया जो सामाजिक भेदभाव और अन्याय के खिलाफ खड़ा होता है। तू सत्य को सत्य कहे भिड़ जा, झूठा कौन यहाँ डरता है, खड़ा सत्य के साथ अकेला देख कर्ण कब मरता है। दिनकर ने कर्ण के संघर्ष और अदम्य साहस को अपने काव्य में दर्शाया, जो कि उनकी अद्वितीय प्रतिभा का एक प्रमाण है। अब इसके अलावा उनकी दूसरी महान रचना कुरुक्षेत्र महाभारत के युद्ध के माध्यम से शांति और न्याय की आवश्यकता को दर्शाती है। दिनकर जी का यह महाकाव्य उस समय के संदर्भ में अद्वितीय था, जब देश स्वतंत्रता के लिए लड़ रहा था, आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था और उनके शब्दों ने लोगों को संघर्ष की सही दिशा दिखाई। अब बात करते हैं दिनकर जी के जीवन के उस पहलू की जब उनकी लेखनी में एक नया मोड़ आया। एक समय था जब दिनकर क्रांति और स्वतंत्रता के कवि थे, लेकिन बाद के वर्षों में उनकी कविताओं में एक खास बदलाव देखा गया। लोगों ने महसूस किया कि दिनकर के अंदर का कवि अब वह नहीं रहा जिसे वे पहले जानते थे। लेकिन क्या यह कवि का बदलना था या कविता ने खुद कवि को बदल दिया था? तो इस बात का जवाब खुद दिनकर जी ने दिया है। उन्होंने कहा था कि कविता मेरे बस में नहीं है, मैं ही उसके अधीन हूँ। पहले उस तरह की कविता आती थी तब वैसी लिखता था, अब इस तरह की आ रही है इसलिए ऐसी लिखता हूँ। अब इस वक्तव्य में हमें ये समझ में आता है कि एक कवि का विकास समय के साथ होता है। दिनकर जी ने भी इस बदलाव को स्वीकार किया। उनकी प्रारंभिक रचनाएं जहां विद्रोह और क्रांति की आवाज़ थीं, वहीं उनकी बाद की कविताएं आत्ममंथन और शांति की ओर बढ़ी। दिनकर जी की रचनाओं में इस बदलाव की सबसे बड़ी झलक उनकी पुस्तक परशुराम की प्रतीक्षा और आत्मा की आंखें में देखी जा सकती है। पहले की कविताओं में जहां आक्रोश और विद्रोह की भावना थी, वहीं बाद की कविताओं में एक गहरी आत्मनिरीक्षण की प्रवृत्ति दिखती है। दिनकर जी ने खुद कहा था कि आत्मा की आंखें लिखते समय जो शैली उन्होंने अपनाई, वही शैली उनकी बाद की रचनाओं में भी बनी रही। यही वह समय था जब दिनकर जी ने छोटे छोटे पद लिखने शुरू किए, जो उनकी आत्मिक यात्रा के प्रतीक थे। उन्होंने स्वीकार किया कि कविता अब उनके नियंत्रण में नहीं रही, बल्कि कविता ने उन्हें रूपांतरित किया है। यही बदलाव उन्हें एक साधारण कवि से महान कवि और फिर राष्ट्रकवि बनाता है। दिनकर जी की कविताओं में न सिर्फ देशभक्ति की भावना थी, बल्कि उनके शब्दों में जनता के दुख दर्द, संघर्ष और आशाएं भी प्रतिबिंबित होती थीं। उनकी लेखनी सिर्फ साहित्य तक सीमित नहीं रही, उन्होंने समाज में व्याप्त असमानता, अन्याय और भ्रष्टाचार के खिलाफ भी आवाज़ उठाई और उन्होंने खुद भी बहुत से सामाजिक कार्य किए। तो अगर आप इंटरनेट खंगालें और उनके बारे में कुछ पुराने इंटरव्यूज़ कुछ लोगों को देखें तो आपको पता चलेगा कि वो कभी भी सामाजिक कार्य से पीछे नहीं हटे, हमेशा समाज से जुड़े रहे। भले ही वो दिल्ली में रहे, उनका जब rajyasabha के सदस्य बन गए, लेकिन उनका जो तन था, जो उनका मन था, वो उनके गांव से ही लगा रहा। उनके जो भतीजे हैं, उन्होंने उनका एक इंटरव्यू में देख रहा था, वहाँ पे वो बताते हैं कि कैसे उन्होंने अपने पैसों से, अपनी पूंजी से, अपनी ज़मीन पर उन्होंने अपने गांव में एक माध्यमिक, एक मिडिल स्कूल की स्थापना करवाई, जो आगे चलकर काफ़ी बड़ा विद्यालय बना।
तो दिनकर जी अगर देखा जाए तो सिर्फ एक ऐसे कवि नहीं थे जो सिर्फ जो कविता कहता है और सामाजिक आंदोलन और सामाजिक सामाजिक उत्थान की बात करता है, वो खुद भी उस चीज़ में अपना योगदान देते हैं। पंडित नेहरू ने भी दिनकर जी के योगदान की सराहना की थी और उन्होंने कहा था कि उनकी कविताएं भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की आत्मा हैं। दिनकर जी का प्रभाव सिर्फ उनकी कविताओं तक सीमित नहीं रहा, उनकी रचनाएं आज भी उतनी ही प्रासंगिक हैं जितनी वे उस समय थी। उनकी रचनाओं में जो राष्ट्रीयता और आत्मसम्मान की भावना थी वह आज भी लोगों के भीतर प्रेरणा जगाती है। उन्होंने हमें सिखाया कि कवि का कार्य सिर्फ साहित्यिक रचनाएं करना नहीं है, बल्कि समाज की समस्याओं को उजागर करना भी है। दिनकर जी आज भी हमारे साहित्य और समाज की अनमोल धरोहर हैं। तो दोस्तों, यही कारण है कि रामधारी सिंह दिनकर जी को राष्ट्रकवि कहा जाता है। उनकी कविताएं हमें प्रेरणा देती हैं, देशभक्ति का संदेश देती हैं और हमें अपने कर्तव्यों का बोध कराती हैं। और यह भी सच है कि आ, समय के साथ कवि बदलता है और कविता भी कवि को बदलती है। उम्मीद है आपको ये जानकारी पूर्ण चर्चा पसंद आई होगी। जाते जाते मैं आपको एक उनकी कविता चिट्ठियाँ के साथ छोड़े जाता हूँ। यह कविता उनके संकलन हारे को हरिनाम से ली गई है। चिट्ठियाँ। चिट्ठियाँ तो बहुत सारी आई थीं, मगर खबरें जुगाई नहीं गईं। क्या पता था कि दुनिया एक दिन यह हाल भी पूछेगी जिसका कोई जवाब नहीं, ऐसे सवाल भी पूछेगी। सवाल उनका जो सब कुछ लूट कर चले गए, यानी यह बात कि यार तुम कैसे चले गए। चांद के बुलावे पर प्रकाश में घूमने की बात, सितारों की महफिल में बैठकर झूमने की बात। बात वह जिसके किनारे तेज धार होती है, ज़रा सा चूके नहीं कि कलेजे के आर पार होती है। अपनी चिता आप बनाकर उस पर सोने की बात, जिस दर्द को कोई ना समझे उससे कराहने और रोने की बात। तारों से जो धूल झरती है उसे दोने में सजाता हूँ, इतिहास में लीक नहीं छां छोड़े जाता हूँ, इतिहास में लीक नहीं छां छोड़े जाता हूँ। दोस्तों, ये थी हमारी एक छोटी सी श्रद्धांजलि हिंदी के साहित्याकाश में चमकते उस सितारे को जो आज तक हमको अपनी रोशनी से जगमगा रहा है, हमारे हमारे साहित्य को अपनी रोशनी से जगमगा रहा है। तो हमारे साथ बने रहिए, हमको ऐसे ही प्रोत्साहित करते रहिए। हम आने वाले एपिसोड्स में और ऐसे कवियों और शायरों और साहित्यकारों को आपके थोड़ा करीब लेकर आएंगे और हम उनको अपने नज़रिए से, अपनी अपने तरीके से देखने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।